Antim Kaksha, Alphonse Daudet, अनुवाद श्री निकेत कुमार मिश्र। उस सुबह मुझे स्कूल जाने में बहुत देर हो गई थी और मुझे डर लग रहा था कि श्रीमान हैमल मुझे डांटेंगे, क्योंकि उन्होंने कहा था कि वे हमसे कृदंत के बारे में पूछेंगे और मुझे कृदंत का क भी नहीं पता था। एक क्षण के लिए मेरे मन में विचार आया कि आज स्कूल जाऊं ही ना और यहीं मैदान में खेलूं। उस दिन मौसम बिल्कुल सुहाना और आसमान एकदम साफ था। मैं पेड़ों से आ रहे पक्षियों के चहचहाने की आवाज़ को साफ साफ सुन सकता था। और फिर मैंने आरा मशीन के पीछे रीपर मैदान में प्रूसियन सेना को मार्च करते देखा। ये सब मुझे कृतंत के नियमों से बहुत अच्छा लग रहा था, पर मैं इन सब को छोड़कर तेजी से स्कूल की तरफ दौड़ा। मैंने टाउन हॉल से गुजरते हुए देखा कि वहां के नोटिस बोर्ड के आसपास लोग इकट्ठे हैं। विगत दो वर्षों से इस जगह से ही हमें सारे बुरे समाचार प्राप्त होते हैं, जैसे युद्ध में हार, अधिग्रहण, हेडक्वार्टर के आदेश। और मैंने बिना रुके सोचा, अब क्या हुआ? फिर जब मैं दौड़ते हुए उधर से गुजर रहा था, तब वाचर लोहार, जो अपने सहायक के साथ वहां पोस्टर पर लिखे को पढ़ रहा था, मेरी तरफ चिल्लाकर कहने लगा, दौड़ो मत बच्चे, आज तुम्हें स्कूल पहुंचने में देर नहीं होगी। मुझे ऐसा लगा जैसे वो मेरा मजाक उड़ा रहा हो और मैं हाँफते हुए श्रीमान हैमल के आहते में पहुंचा। सामान्यतः कक्षा शुरू होने पर काफी शोर होता था, जो गली तक सुनाई देता था। कुछ डेस्क खुले होते और कुछ बंद। हम लोग अच्छी तरह से याद करने के लिए कान पर हाथ रखकर जोर से पाठों को दोहराते और शिक्षक अपनी लंबी इंच को मेज पर पटकते हुए कहते, थोड़ा धीरे। मैं सोच रहा था कि कैसे मैं बिना ध्यान में आए अपनी बेंच पर बैठ जाऊं, पर उस दिन वहां नीरव शांति पसरी थी, जैसे कोई रविवार का दिन हो। खुली खिड़की से मैंने देखा कि मेरे सभी सहपाठी अपनी जगह पर पहले से बैठे हुए हैं और श्रीमान हैमल लोहे की वही इंच लिए कक्ष में इधर उधर चिंतामग्न टहल रहे हैं। इसी घनघोर शांति में मुझे दरवाजा खोलना और अंदर प्रवेश करना था। आप सोच सकते हैं कि मैं कितना लज्जित और डरा सहमा होऊंगा। खैर, कुछ नहीं हुआ। श्रीमान हैमल ने मुझे बिना क्रोध से देखा और बड़े धीरे कहा, मेरे नन्हे फ्रांज, जल्दी से अपनी जगह पर जाओ, हम तुम्हारे बिना ही शुरू करने जा रहे थे। मैं अपनी बेंच की तरफ गया और धम्म से अपनी जगह पर बैठ गया। तब जाकर मैं अपने डर से उबरा और ध्यान दिया कि हमारे शिक्षक ने आज अपनी खास हरे रंग की कोट, झालरदार टाई, रेशमी काली टोपी पहनी है, जो वो स्कूल निरीक्षण के दौरान या फिर पुरस्कार वितरण के दिन ही पहना करते थे। इसके अलावा पूरी कक्षा आज असाधारण रूप से शांत और गंभीर थी। लेकिन सबसे आश्चर्यजनक मुझे ये देखकर लगा कि क्लास के पीछे की सीटें, जो अक्सर खाली रहती थीं, वहां आज गांव के लोग बैठे थे और वो सब भी हमारी तरह शांत थे।
त्रिकोण की टोपी में वृद्ध हौसर, पूर्व मेयर डाकिया और फिर और भी लोग मौजूद थे। सभी लोग दुखी दिखाई दे रहे थे और हौसर एक पुरानी कुतरी हुई ककहरा की किताब लाए हुए थे, जिसे उन्होंने अपनी गोद में खोल रखा था। अपने मोटे चश्मे से वो अक्षरों को देखने की कोशिश कर रहे थे। ये सब देखकर मैं हैरत में था। तभी श्रीमान हेमल अपनी कुर्सी से धीरे से उठे और उसी धीर, गंभीर और शांत आवाज में सभी बच्चों को संबोधित किया। मेरे बच्चों, ये आखिरी पाठ है जो मैं पढ़ा रहा हूँ। बर्लिन से आदेश आया है कि अब आलसास और लॉरेन के स्कूलों में सिर्फ जर्मन भाषा पढ़ाई जाए। कल से नए शिक्षक आ रहे हैं। आज French का ये अंतिम पाठ है। मैं आप सभी से आग्रह करता हूं कि आप ध्यान से सुनें। ये शब्द मुझे परेशान और दुखी कर रहे थे। ओह, कितना मनहूस दिन था ये। अब मुझे समझ में आया कि ये वही आदेश था जो टाउन हॉल पर लगा हुआ था। मेरा French का अंतिम पाठ, और मैं बड़ी मुश्किल से लिख पाता था। क्या अब मैं सीख पाऊंगा कभी? इसलिए मेरा वहां ठहरना जरूरी था। अब मुझे अपना गुजरा हुआ वक्त वापस चाहिए था। जो कक्षाएं मेरी घोंसलों के पीछे दौड़ने, सार नदी में तैरने की वजह से छूट गई थीं, उन्हें मैं फिर से करना चाहता था। जो पुस्तकें अभी कुछ समय पहले तक बहुत उबाऊ और बोझिल जान पड़ती थीं, मेरा व्याकरण, मेरा गौरवमयी इतिहास, अब सब कुछ, वो सब मुझे पुराने अतरंग मित्र से लगने लगे, जिनसे बिछड़ने का दर्द मेरे लिए असह्य था। श्रीमान हेमल भी मुझे अच्छे लग रहे थे और उनके दंड और उनके इंच की मार मैं भूल चुका था, क्योंकि अब लग रहा था कि मैं उन्हें फिर कभी नहीं देख पाऊंगा। बेचारे श्रीमान हेमल बहुत अच्छे आदमी थे। अब जाकर मैं समझा कि आज ऐसा क्यों है, क्यों आज गांव के बूढ़े लोग कक्षा में आकर पीछे बैठे हैं और क्यों रविवार की अच्छी आदतें आज दिखाई दे रही हैं। आज ऐसा प्रतीत हो रहा था कि वृद्ध लोग पछतावा कर रहे हैं कि वो पहले प्रायः क्यों नहीं इस विद्यालय में आए। ये एक तरीका था जिससे उस शिक्षक के प्रति कृतज्ञता व्यक्त हो जिसने बड़ी लगन से अपने जीवन के बहुमूल्य चालीस वर्ष इस विद्यालय और गांव की सेवा को समर्पित किए हों, एवं दूसरा, ये अपने देश प्रेम को प्रदर्शित करने का एक जरिया था। अभी मैं अपने इन्हीं विचारों में खोया ही था कि सुना मेरा नाम पुकारा जा रहा है। अब मेरे बोलने की बारी थी। मुझे कृदंत का लंबा और प्रसिद्ध नियम ऊंची और स्पष्ट आवाज में बताना था और कोई भी गलती नहीं होनी चाहिए थी। पर मैं पहले ही शब्द पर लड़खड़ा गया। भारी मन से सर झुकाए अपनी जगह पर खड़ा रहा। मैंने श्रीमान हेमल को कहते सुना, मेरे प्यारे फ्रांस, मैं तुम्हें अब नहीं डांटूंगा। पहले ही तुम बहुत ज्यादा डांट खा चुके हो, तुम्हारे लिए उतना काफी है।
रोज हम खुद से कहते हैं कि वाह, अभी तो काफी समय है, मैं कल पढ़ लूंगा। और अब तुम देख रहे हो क्या हुआ। ओह, हमारे आलसास के लिए ये बहुत बड़े दुर्भाग्य की बात है कि हम आज का काम कल पर टाल देते हैं। अब वो लोग अधिकार से कह सकते हैं कि कैसे फ्रांसीसी हो, अपने आप को फ्रांसीसी कहते हो और अपनी भाषा को न पढ़ना जानते हो ना ही लिखना। पर मेरे बदनसीब फ्रांस, इन सब में तुम्हारा दोष उतना नहीं जितना हम सबका है। हम सभी इसके लिए समान रूप से जिम्मेदार हैं। हम सभी को खुद से पूछना होगा कि हमने अपनी तरफ से क्या किया। तुम्हारे माता पिता ने तुम्हारी पढ़ाई पर उचित ध्यान नहीं दिया। वो तुम्हें कुछ चंद पैसों की खातिर खेतों और मिल में काम करने के लिए भेजते रहे। खुद मैं भी कम दोषी नहीं। क्या मैंने तुम्हें पढ़ने के बजाय बाग में पौधों को सींचने के लिए नहीं भेजा? और जब मुझे ट्राउट मछली पकड़ने जाना होता था तो क्या मुझे तुम्हें छुट्टी देने में हिचक होती थी? और इस तरह से बात करते करते श्रीमान हेमल ने French भाषा के बारे में बोलना शुरू किया। उन्होंने बताया कि French भाषा दुनिया की सबसे बेहतरीन भाषा है। ये सबसे ज्यादा सुगठित, संगठित और स्पष्ट है। हमें इसे अपने बीच जिंदा रखना होगा और इसे कभी नहीं भूलना होगा, क्योंकि जब आदमी गुलाम होता है तब उसके लिए उसकी गुलामी से आज़ादी की एकमात्र कुंजी उसकी अपनी जुबान होती है। फिर उन्होंने व्याकरण लिया और हमें एक पाठ पढ़ाया। मैं ये देखकर हतप्रभ था कि इतनी आसानी से मुझे सब कुछ कैसे समझ में आ गया। उन्होंने जो कुछ मुझसे कहा मुझे बेहद सरल लगा। मुझे महसूस हुआ कि पहले कभी मैंने इतनी तन्मयता से उन्हें नहीं सुना और ना ही उन्होंने पहले कभी इतने धैर्य के साथ हमें समझाया। कोई भी कह सकता है कि ये सज्जन आदमी आज जाने से पहले अपना समूचा ज्ञान जन्म घुट्टी की तरह हमें एक ही झटके में पिला देना चाहता है। पाठ समाप्त होने पर हमने लिखने का काम शुरू किया। उस दिन के लिए श्रीमान हेमल ने बिल्कुल नए शब्दों को तैयार किया था। उन्होंने बेहद सुंदर अक्षरों में लिखा, फ्रांस, अल्सास। ऐसा लग रहा था कि पूरे कक्षा में हमारे डेस्क के डंडे में ये शब्द झंडे की तरह लहरा रहे हैं। ये ध्यान देने वाली बात थी कि हम पढ़ रहे थे और कक्षा में एकदम सन्नाटा पसरा था। हम केवल कागज पर कलम घिसने की आवाज सुन सकते थे। तभी कुछ कोकचाफ कीड़े कक्षा में प्रवेश किए, पर उस पर किसी ने ध्यान नहीं दिया। यहाँ तक कि उन छोटे बच्चों ने भी नहीं जो केवल लकीरें खींच रहे थे। वो इतनी तन्मयता और लगन से अपने काम में लगे थे जैसे लकीर भी French में खींच रहे हों। विद्यालय की छत पर बहुत हल्की आवाज में कबूतर गुटर गूं कर रहे थे। उन्हें सुनकर मैंने खुद से पूछा, क्या इन्हें भी जर्मन में गाने के लिए मजबूर किया जाएगा? कभी कभी मैं अपनी कॉपी से नज़र उठाता तो मुझे श्रीमान हेमल अपनी कुर्सी में स्तब्ध, स्थिर नज़र आते और उनकी नज़रें आसपास की चीज़ों को अपलक देखती दिखती। ऐसा प्रतीत होता मानो वो अपनी नज़रों में स्कूल की हर चीज़ को कैद कर लेना चाहते हों। सोचिए, पिछले चालीस वर्षों से वो इसी जगह पर हैं। वही अहाता, वही कक्ष, सब कुछ उनकी आंखों के सामने बिल्कुल उसी तरह से है। केवल बदले हैं डेस्क और बेंच जो रगड़ने से घिस चुके हैं। अहाते का अखरोट जो अब काफ़ी लंबा हो गया है और हॉप की लताएं जो अब खिड़कियों से लेकर छत तक की शोभा बढ़ा रही है। ये क्षण इस निसहाय आदमी के लिए कितना कष्टकर और हृदय विदारक होगा जो अपनी चीजें छोड़कर जा रहा है। उनकी बहन ऊपर के कमरे में आ जा रही थी और ट्रंक बंद करने की आवाज आ रही थी, क्योंकि उन्हें हमेशा के लिए कल ये प्रांत छोड़कर जाना था। फिर भी उनमें आखिरी क्षण भी हमें पढ़ाने का साहस था। सुलेख की कक्षा के बाद हमने इतिहास का पाठ पढ़ा। तदुपरांत छोटे बच्चों ने एक साथ ककहरा पढ़ा। बा बे बी बो ब्यू, बा बे बी बो ब्यू। कक्षा के अंतिम पंक्ति में बैठे वो वृद्ध हौसर अपना चश्मा पहने हुए थे और उनकी वर्णमाला की पुस्तक उनके हाथ में थी और बच्चों के साथ वो भी वर्णों का उच्चारण कर रहे थे। हम देख रहे थे कि वो किस तरह से इसमें भाग ले रहे थे। उनकी आवाज़ भावुकता की वजह से लड़खड़ा रही थी। ये सुनने में बड़ा ही हास्यास्पद लग रहा था और हमें इस पर रुलाई और हंसी दोनों आ रही थी। ओह, मुझे ये अंतिम कक्षा हमेशा याद रहेगी। अचानक चर्च की घड़ी ने बारह बजाए और फिर आंजेलस की प्रार्थना का समय हो गया। ठीक उसी क्षण ड्रिल से वापस लौट रहे जर्मन सैनिकों के ट्रम्पेट की आवाज खिड़की से आने लगी। श्रीमान हेमल अपनी कुर्सी से उठ खड़े हुए और उनका चेहरा एकदम पीला पड़ गया। इतने बड़े आज तक मुझे वो पहले कभी नहीं लगे। उन्होंने कहा, मेरे मित्रों, मेरे दोस्तों, मैं मैं ये कहते कहते उनका गला रूंध गया और वो रुक गए। वो अपना वाक्य पूरा नहीं कर सके। फिर वो एक खड़िया लेकर श्याम पट्ट की तरफ मुड़े और अपना सारा साहस बटोर कर शक्ति के साथ, पूरी शक्ति के साथ, वो जितना बड़ा लिख सकते थे उतने बड़े अक्षरों में उन्होंने लिखा, फ्रांस जिंदाबाद। फिर वो कुछ क्षण वहां रुके, अपना सिर दीवार पर टिकाए, बिना कुछ बोले उन्होंने अपने हाथ से इशारा किया, बस हो गया, अब आप लोग जाइए।